Hello friends, welcome you online BA classes. This video is very important for BA 3rd semester शिक्षाशास्त्र के लिए, Education के लिए, जिसका मैं न्यू मॉडल आपको 2024 का दे रहा हूं। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कर दें तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में इस वीडियो को शेयर करें। तो देखेंगे इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखेंगे न्यू मॉडल पेपर्स, ये आपका 2024 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बनाया गया है सेट करके। आपको खंड आ में 10 क्वेश्चंस करने होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चंस के 2 मार्क्स निर्धारित किए गए हैं, यानी 20 मार्क्स आपको खंड आ से मिलने वाले हैं, जो कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं, very short answer type questions होते हैं। तो इसमें देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, दर्शन का शाब्दिक अर्थ आपको बताना है कि दर्शन शब्द का जो है शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो संक्षेप में इसको समझेंगे कि हिंदी भाषा के दर्शन शब्द अंग्रेजी भाषा के फिलॉसफी का रूपांतर होता है, यानी जो दर्शन शब्द होता है वो फिलॉसफी शब्द से इसका रूप होता है। फिलॉसफी शब्द की व्युत्पत्ति ग्रीक भाषा के दो शब्दों यानी फिलॉस तथा स्पिस सोफी से शब्द से हुआ है, यानी फिलास और सोफिया, यानी दो शब्द मिला करके तब हम फिलॉसफी शब्द की उत्पत्ति समझते हैं, जिसको कि दर्शन कहते हैं, जिनका क्रमशः अर्थ है ज्ञान या अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम। तो इस तरह से फिलॉसफी से संबंधित यानी दर्शन से संबंधित क्वेश्चन किया जाएगा, जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा। इसके पश्चात मित्रों दूसरा क्वेश्चन जो है आदर्शवाद क्या है, आदर्शवाद से संबंधित क्वेश्चन होता है, जो कि very short answer type questions के रूप में आपसे किया जाएगा। और ये थर्ड क्वेश्चन जो आपका है, प्रकृतिवाद से क्या तात्पर्य है, यानी प्रकृतिवाद से क्या तात्पर्य होता है, इससे संबंधित क्वेश्चंस रहेगा। और फोर नंबर क्वेश्चन जो है, स्वामी विवेकानंद के अनुसार अनुशासन, यानी अनुशासन के विषय में स्वामी विवेकानंद जी ने क्या कहा है, इसको आपको लिखना होगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन नंबर 4 आपको पूरी तरह से पढ़ करके जाना है। इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर 5 में बुनियादी शिक्षा का पाठ्यक्रम, यानी बुनियादी शिक्षा के पाठ्यक्रम के विषय में आपसे क्वेश्चन किया जाएगा, जिससे कि जो आधारीय शिक्षा होती है, बेसिक शिक्षा होती है, जो बच्चों को पूरी तरह से घर से लेकर के विद्यालय तक प्राप्त होती है मित्रों, ये बुनियादी शिक्षा के रूप में जानी जाती है। इसके पश्चात छठे क्वेश्चंस में विद्यालय एवं समाजीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, यानी विद्यालय और समाजीकरण, विद्यालय तथा समाज में इसका क्या संबंध होता है, इससे संबंधित क्वेश्चन आपको लिखना होगा। इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे, भारत के संविधान में धार्मिक शिक्षा का अर्थ क्या है, यानी भारत के संविधान में धार्मिक शिक्षा से क्या तात्पर्य रखा जाता है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में कंटिन्यूअसली पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 में संधारणीय विकास, यानी संग संधारणीय विकास के लक्षण क्या हैं, यानी संधारणीय विकास के लक्षण के विषय में आपको बताना है। इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर 9, पृथ्वी जो क्वेश्चन नंबर नाइन है, पृथ्वी सम्मेलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, यानी पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था इस पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। और इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर टेन जो कि लास्ट क्वेश्चन है आपका very short answer type question मित्रों, एस डी जी पर टिप्पणी लिखिए, यानी एस डी जी पर आपको टिप्पणी लिखना है कि एस डी जी क्या होता है। तो ये टेन क्वेश्चन जो very short answer type question थे मित्रों, बहुत ही छोटे क्वेश्चन थे। ये प्रत्येक क्वेश्चन टू मार्क्स के होंगे, यानी कि आपको टेन क्वेश्चंस करना है तो ट्वेंटी मार्क्स आपको गेन करना होगा इसमें से। अब मैं आपको अब मैं आपको लघु उत्तरीय प्रश्न के विषय में बताने जा रहा हूँ। लघु उत्तरीय प्रश्न केवल आपको फाइव क्वेश्चंस करने होते हैं Education यानी शिक्षाशास्त्र मित्रों। प्रत्येक क्वेश्चन जो है सेवन मार्क्स का होता है, यानी कि थर्टी फाइव मार्क्स आप गेन करेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न के रूप में। तो इसमें देखेंगे ये पहला क्वेश्चन जो है, शिक्षा दर्शन का अर्थ बताते हुए उसे परिभाषित कीजिए, यानी शिक्षा दर्शन का अर्थ बताइए और उसकी परिभाषा लिखिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आपको मैंने सेवन क्वेश्चन दिया है, परंतु आपको केवल फाइव क्वेश्चन ही करना होता है। तो इसमें देखेंगे शिक्षा दर्शन का एट क्वेश्चन दिया गया है आपको, और एट में से आपको केवल फाइव क्वेश्चन ही करना होता है। तो आप देखेंगे इसमें कि पहला क्वेश्चन शिक्षा दर्शन का अर्थ बताते हुए उसे परिभाषित कीजिए, ये पहला क्वेश्चन हो गया। और दूसरे क्वेश्चन में वेदांत दर्शन की तत्व मीमांसा पर टिप्पणी लिखिए, यानी वेदांत दर्शन की तत्व मीमांसा जो होती है उस पर आपको टिप्पणी लिखना है। इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गीता सार पर टिप्पणी लिखी, यानी गीता सार में श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को जो उपदेश दिया था गीता में, संक्षेप में आपको इसको बताना होगा। ये गीता सार पर टिप्पणी लिखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसके पश्चात देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रयोजनवाद के अनुसार विद्यालय की क्या भूमिका होनी चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मित्रों, प्रत्येक वर्ष पूछा जा रहा है। BA 3rd Semester के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन रहा है। प्रयोजनवाद के अनुसार विद्यालय की क्या भूमिका होनी चाहिए, ये आपको लिखना है इसका आंसर। इसके पश्चात देखेंगे ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, गांधी जी के शिक्षा दर्शन का मूल्यांकन कीजिए, यानी गांधी जी के शिक्षा दर्शन का क्या शिक्षा के प्रति क्या दृष्टिकोण रहा था, इसके विषय में आपको बताना है। इसके पश्चात प्रकृतिवाद की मूल विशेषताओं को संक्षेप में बताइए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में यानी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के रूप में आपसे किया जाएगा। इसके पश्चात सेवनटीन क्वेश्चन देखेंगे, रूसो की निषेधात्मक शिक्षा का वर्णन कीजिए, यानी रूसो की जो निषेधात्मक शिक्षा थी उसके विषय में आपको वर्णन करना है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रायः सभी यूनिवर्सिटियों में कंटिन्यूअसली पूछे जा रहा, पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन नंबर 18 में देखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का प्राथमिक शिक्षा में योगदान का वर्णन कीजिए। यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो प्राथमिक शिक्षा में योगदान किया था उससे संदर्भित ये क्वेश्चन है। तो इसमें आपको 8 क्वेश्चन दिया गया है। 8 क्वेश्चन में से केवल आपको 5 क्वेश्चन ही करना होता है और प्रत्येक क्वेश्चन का मार्क्स 7 मार्क्स हो गया, यानी 35 मार्क्स आपको गेन करने होते हैं खंड बा से। अब मैं आपको खंड ये खंड सा में आपको मित्रों केवल आपको 2 क्वेश्चंस करने होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन जो है 10 मार्क्स का होगा, यानी 20 मार्क्स आप प्राप्त करेंगे खंड सा से, जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप 500 वर्ड्स में लिखेंगे और जो लघुत्तरीय प्रश्न होता है उसको 200 शब्दों में लिखना होता है और जो अति लघुत्तरीय प्रश्न आपको बताया गया ये केवल आप 50 वर्ड्स में नहीं 50 शब्दों में ही लिखना होता है। तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न केवल आपको 2 ही करने होंगे, 4 क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। तो देखेंगे क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे, दर्शन क्या है, यानी दर्शन पर क्वेश्चन जरूर आएगा, तुरंत आप पूरी तरह से इसको तैयारी कर लें और पूरी परिभाषा उसके अर्थ को समझते हुए आपको इसको एक्सप्लेन करना होगा। दर्शन क्या है, यानी व्हाट इज फिलासफी, शिक्षा और दर्शन के पारस्परिक संबंध समझाइए, यानी शिक्षा और दर्शन का जो पारस्परिक संबंध होता है उसके विषय में आपको बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर 20 देखेंगे, रूसो के शैक्षिक विचारों का वर्णन कीजिए, इनके विचारों का मूल्यांकन कीजिए, यानी रूसो का जो शैक्षिक विचार था उस पर आपको उसका वर्णन करना है और उनके विचारों का मूल्यांकन भी आपको करना होगा। ये क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, शिक्षा सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख कारक के रूप में समीक्षा कीजिए, यानी शिक्षा जो है सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख कारक के रूप में तो आप जानते ही हैं, शिक्षित व्यक्ति जो है समाज में एक परिवर्तन ला देता है अशिक्षित व्यक्ति की अपेक्षा। तो जो अशिक्षित और शिक्षित व्यक्ति होते हैं उनमें भिन्नताएं होती हैं। समाज आगे बढ़ने का जो लक्ष्य प्राप्त करता है वो केवल शिक्षित व्यक्ति से ही प्राप्त कर पाता है मित्रों। तो शिक्षा सामाजिक परिवर्तन, शिक्षा अवश्य ही सामाजिक परिवर्तन लाती है, इस बिंदु को आपको एक्सप्लेन करना होगा। क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, सतत विकास क्या है, यानी कंटिन्यूसली प्रोग्रेस। जब हम कंटिन्यूअस प्रोग्रेस करते हैं, किसी कार्य में लगातार उन्नति करते हैं तो उसी को सतत विकास कहते हैं। तो सतत विकास क्या है, इसके अनुसार शिक्षा का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसके महत्व की विवेचना कीजिए, यानी कि सतत विकास के बारे में आपको लिखना है और उसके पश्चात शिक्षा का अर्थ स्पष्ट करना है और उसके महत्व को की विवेचना करना है। तो केवल 4 क्वेश्चन दिया गया है, 4 क्वेश्चन में से आपको जो है 2 ही क्वेश्चंस करना होगा। ये 20 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि 500 वर्ड्स में आप इसे एक्सप्लेन करेंगे, यानी 500 वर्ड्स तक आप इसको एक्सप्लेन करने का प्रयास करेंगे। उसे थोड़ा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम लिखने पर आपको पूरे अंक प्राप्त नहीं होंगे। तो these questions are very important as a model papers के रूप में मैं आपको 24 2024 के लिए सेट करके दे रहा हूँ, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होना, होने वाला है। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य कर दें मित्रों, तथा कमेंट के रूप में हम तक अपनी प्रतिक्रिया को अवश्य प्रेषित करें, जिससे हर स्टूडेंट के से संबंधित वीडियो हम उपलब्ध करा पाऊँ। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।